तो भैया आज है आईपीएल का जो चौथा मैच है राजस्थान रॉयल्स और पंजाब किंग्स के बीच में। हमने यहाँ पे चार टीम रेडी की हैं, ये चार टीम तो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन सबसे पहले हम स्क्वाड की बात कर लेते हैं। जो प्लेइंग इलेवन है वो कैसा होने वाला है आप देख सकते हो। यहाँ पे राजस्थान का अगर बात करें तो हम यहाँ पे ben stokes और यशस्वी जायसवाल ओपनिंग कर सकते हैं, Sanju Samson, Jos Buttler, Riyan Parag, Rahul Tewatia, Shivam Dube, Chris Morris, Shreyas Gopal, Mustafizur Rahman, Kartik Tyagi. ये है राजस्थान का प्लेइंग इलेवन। अभी तक तो यही अपडेट है, बाकी जो टॉस होगा उसके बाद कुछ चेंजेस होते हैं तो वो बाद की बात है, वो तो टॉस के टाइम पता चलेगा। लेकिन जो राजस्थान का प्लेइंग इलेवन है वो यही हो सकता है। और जो पंजाब किंग्स की बात करें तो KL Rahul, Mayank Agarwal, Chris Gayle, Nicholas Pooran, Shahrukh Khan, ये नए प्लेयर हैं यहाँ पे एक। और यहाँ पे आप मोइसेस हेनरिक्स को देख सकते हो, रिचर्डसन, रवि बिश्नोई, मुरुगन अश्विन, मोहम्मद शमी और ईशान पटेल। ठीक है, अब बात कर लेते हैं यहाँ पे इससे कुछ मैच के अपडेट के बारे में। मैच नंबर फोर है ये, और ये जो मैच होने वाला है ये होने वाला है मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में। अब मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में ये मैच होने वाला है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि अगर मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम का अगर हम पिछले का हिस्ट्री देखें, यहाँ पे जि, जितने टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं तो यहाँ पे जो फर्स्ट बैटिंग विन्स हैं, जो फर्स्ट बैटिंग वालों को इतना बढ़िया सपोर्ट नहीं मिला पिच का जितना कि सेकंड बैटिंग वालों को मिला है। रन ज़रूर बने इस पिच पे, लेकिन जो स्कोर है वो चेज़ भी हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो फर्स्ट बैटिंग विन्स बिल्कुल जीरो है। हम इस आईपीएल की बात कर रहे हैं, 2021 की बात कर रहे हैं, यहाँ पे और कोई बात नहीं कर रहे। ठीक है, तो अभी तक एक मैच हुआ है चेन्नई और दिल्ली का। यहाँ पे चेन्नई ने एक सौ अट्ठासी रन बनाए थे और चेन्नई हार गई थी ये मैच। और जो सेकंड में इनिंग्स में दिल्ली कैपिटल ने चेज़ कर लिया था और सेकंड विनिंग जो है यहाँ पे एक हो चुकी है। और आज दूसरा मैच है मुंबई के वानखेड़े में। आप देख सकते हो हाईएस्ट स्कोर अब तक का 2021 का एक मैच हुआ है, एक सौ अट्ठासी रन बनाए थे चेन्नई ने और 190 रन बना के दिल्ली ने चेज़ कर लिया था, तीन विकेट बस गिरी थी। और जो फर्स्ट इनिंग में विकेट गिरी थी वो सेवन विकेट्स गिरी थी। तो first winning first batting winning percentage आप देख सकते हो यहाँ पे थर्टी टू फोर्टी परसेंट है। अगर जो फर्स्ट बैटिंग विन्स है और जो सेकंड बैटिंग विन है वो सिक्सटी परसेंट है। अब यहाँ पे जो पेस विकेट्स हैं, जो फास्ट बॉलर को इस पिच ने हेल्प किया है, तो आठ विकेट्स टोटल गिरे थे उस मैच में और आठ विकेट जो लिए थे वो पेसर्स ने लिए थे, फास्ट बॉलर्स ने लिए थे। तो फास्ट बॉलर्स के लिए बहुत अच्छी पिच है, हेल्प करती है उनको, ठीक है। और अगर स्पिन विकेट्स की बात करें तो स्पिन यहाँ पे इतना अच्छा देखने को नहीं मिला है स्पिन के लिए, तो सिर्फ एक विकेट मिला स्पिन, और वो भी अश्विन को मिला था पिछले मैच में, ठीक है। तो यहाँ पे 69% पेसर्स के लिए अच्छी पिच है, तो अगर आपको अपनी टीम बनानी है तो फास्ट बॉलर आपकी टीम में होने ही चाहिए, ठीक है। स्पिनर्स को आप एक एक स्पिनर ऐड कर सकते हो, ज़्यादा स्पिनर्स पे आप दाव मत लगाना अपना जो भी आप टीम बना रहे हो, ठीक है। उसके बाद जो पेस विकेट्स हैं यहाँ पे आठ, ठीक है, पेसर्स ने लिए टोटल आठ विकेट्स, स्पिन ने लिए यहाँ पे only one wicket. First batting में फर्स्ट बैटिंग में जो विकेट्स लिए पेसर्स ने वो फाइव विकेट्स लिए। ये सब आंकड़े मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, ये ज़रूरी हैं, ठीक है। टीम बनाने के लिए ना उसकी रिसर्च, उसके बारे में जानना पड़ता है सब कुछ, मैच कहाँ हो रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट बैटिंग जो विन्स हैं, फर्स्ट बैटिंग जो पेसर्स ने जो विकेट लिया है वो फाइव लिया है, और जो स्पिनर्स ने विकेट लिया वो बिल्कुल एक विकेट लिया है। और second batting setting second innings में आपको यहाँ पे थ्री विकेट मिल जाएंगी पेसर्स की, और स्पिन की बिल्कुल ज़ीरो है। तो इस चीज़ से ये तो पता चल रहा है कि ये जो विकेट है पेसर्स को हेल्प करने वाली है और पेसर्स के लिए है, फास्ट बॉलर्स के लिए है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो अब बात कर लेते हैं, ये सब डिटेल तो हमने जान ली, अब बात कर लेते हैं यहाँ पे चार टीम्स जो यहाँ पे रेडी की हैं। ये टीम्स रेडी करने में मुझे दो घंटे लग गए, ठीक है। तो ये मत बोलना कि हवा में तीर नहीं मारा है, हवा में तीर बहुत से लोग मारते हैं, इसीलिए आप सबके लिए बहुत रिसर्च करके ये टीम बनाई है सारी। और यहाँ पे आप जो है आप पहली टीम देख सकते हो, team one, team two, team three और टीम फोर। तो यहाँ पे पहली टीम में हमने लिया है kl rahul को, chris gayle को, sanju samson को, निकोलस पूरन को, राहुल तेवतिया, कार्तिक त्यागी को लिया। कार्तिक त्यागी को लिया है क्योंकि जो बॉलिंग है ना कार्तिक त्यागी, पिछले आईपीएल में हमने देखा था, एक बिल्कुल बॉलिंग में धार है, ठीक है। कार्तिक त्यागी जो बॉलर बॉलिंग अच्छी करते हैं, ठीक है, तो आप इनको ले सकते हो यार।
और फास्ट बॉलर्स के लिए पिच है और मोहम्मद शमी को हम इग्नोर नहीं कर सकते। रवि बिश्नोई स्पिनर, यहाँ पे क्रिस मॉरिस को लिया है क्योंकि जोफ्रा आर्चर यहाँ पे ये मैच नहीं खेल रहे हैं, उनको वो चोटिल हैं और वो पता नहीं कब से आएंगे, तो अब तक क्रिस मॉरिस को देखना होगा आज। और ben stokes को लिया यहाँ पे, ठीक है, और रिचर्डसन को लिया है। ये पहली टीम है, ठीक है। और ये है second team, KL Rahul, Mayank Agarwal, Sanju Samson, Riyan Parag, Shivam Dube, Mohammed Shami, Richardson, Ravi Bishnoi और यहाँ पे हमने लिया है कार्तिक त्यागी को वाइस कैप्टन बनाया हमने। और इस टीम में हमने kl rahul को बनाया कैप्टन। और जो पहली टीम है इसमें हमने chris gayle को कैप्टन बनाया है। chris gayle को इग्नोर नहीं कर सकते, जब chris gayle सेट हो जाए क्रीज पे तो चाहे फिर वो स्पिनर हो चाहे वो फास्ट बॉलर हो, कोई नहीं टिकता, ठीक है। तो और मोहम्मद मोहम्मद शमी को हमने वाइस कैप्टन बनाया है। और यहाँ पे क्रिस मॉरिस को लिया है सेकंड टीम में और श्रेयस गोपाल को लिया है। अब थर्ड टीम की बात करते हैं, यहाँ पे मयंक अग्रवाल को लिया है। अब देखो ये टीम हर एंगल से सोच समझ के बनाई है, हो सकता है अब यहाँ पे मयंक अग्रवाल को लिया, kl rahul को नहीं लिया, हो सकता है kl rahul ना चले, ठीक है। हर सीज़न एक जैसा नहीं होता। मैंने एक इसमें ben stokes को भी नहीं लिया है, ठीक है। ben stokes ने माना पिछले आईपीएल में अच्छी पारी खेली थी, बट अब हर सीज़न एक जैसा नहीं होता। वो दुबई था, ये इंडिया है, ठीक है। तो ये नहीं कि आप पिछले सीज़न जैसे सेम टीम्स बनाते जाओगे, ठीक है। थोड़ा चेंज आपको भी करना पड़ेगा और थोड़ा चेंज होता भी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी ये टीम है चौ third team, Mayank Agarwal, Chris Gayle, Sanju Samson, Jos Buttler, Nicholas Pooran, Shivam Dube को लिया है, Mohammed Shami, Ravi Bishnoi, Chris Morris, Shreyas Gopal को लिया है, रिचर्डसन को लिया है, वाइस कैप्टन बनाया है, मयंक अग्रवाल को कैप्टन बनाया क्योंकि मयंक अग्रवाल चल गया तो समझ रहे हो ना। तो इसमें अभी हमने कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन नहीं किया है। इसमें हम कैप्टन अगर बनाने की सोच रहे हैं तो यहाँ पे हम sanju samson को कैप्टन बनाने की सोच रहे हैं। और यहाँ पे ये जो टीम है, kl rahul, Sanju Samson, Riyan Parag, Nicholas Pooran, आप यहाँ पे देख सकते हो। कभी-कभी पता है क्या होता है, जो अपर ऑर्डर है वो नहीं चलता, मिडल ऑर्डर जो है वो संभाल लेता है पारी को, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो ऊपर के जो बैट्समैन है वो जल्दी आउट हो जाते हैं और फिर जो बीच वाले बैट्समैन ऑलराउंडर हैं वो सब पारी को संभाल लेते हैं। उसी हिसाब से ही जो सोच समझ के टीम क्रिएट की, की गई हैं। राहुल तेवतिया को लिया, रवि बिश्नोई को लिया। राहुल तेवतिया को और टीम्स में नहीं लिया क्योंकि माना कि पिछली बार अच्छा प्रदर्शन रहा था राहुल तेवतिया का। तो अब पहला मैच है, देखना दिलचस्प होगा कि राहुल तेवतिया इस बार क्या करते हैं।
और रवि बिश्नोई, मोहम्मद शमी, शिवम दुबे, रिचर्डसन, कार्तिक त्यागी और श्रेयस गोपाल। और यहाँ पे हम जो वाइस कैप्टन यहाँ पे हम बनाएंगे, यहाँ पे हम बनाएंगे कार्तिक त्यागी को। देखो कार्तिक त्यागी को आप इग्नोर नहीं कर सकते। अगर कार्तिक त्यागी को आप जानते हो, बॉलिंग देखी है आपने तो बहुत अच्छी बॉलिंग है, बॉलिंग अटैक बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा इनका एक्शन है। अब जब मैच शुरू होगा, आप देखो ये सब टीम तो हमने बना दी, ये सब हमने आपको बता दिया। अब जो शाम को टॉस होगा ना, उसमें आपको देखना होगा कि कौन से चेंजेस हैं, कौन सा प्लेयर नहीं खेल रहा है, वो आप चेंज कर सकते हो। और ये जो प्रेडिक्शन हमने किया है, ये हमने चार टीम सोच समझ के बनाई है बहुत। आप चाहे तो इन टीम्स को लगा सकते हो, ड्रीम इलेवन पे बना सकते हो। और तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कल आएगा, और जो कल का मैच है मुंबई इंडियंस और किसका है, जो कल का मैच है वो कल वीडियो आएगा या आज रात को आ जाएगा, ठीक है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।